दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूँ Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों पर मजेदार एनालिसिस हम लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि बिहार में सेकुलर सरकार का असली चेहरा सामने आ गया है। भैया Kashmir में जनता से पैसा लेकर जनता को कैसे लूटा जा रहा था, जब रेड डली है तब पता पड़ा है भाई साहब। यूरोप ने भारत से जहाज खरीदना चालू कर दिए भाई साहब, ये जमाना आ गया है नया वाला। तो साउथ अमेरिका में भारत को लैंड मिला है 200 एकड़, क्यों मिला है भाई साहब? तो जजेस भैया मोदी सरकार के खिलाफ खार खाए बैठे हैं, कानून मंत्री ने भैया स्टेटमेंट दे दिया है साफ साफ। तो भैया आरबीआई ने भारतीय इकोनॉमी की जमीनी हालत के बारे में बताया है। हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से आनंद आएगा आज के वीडियो में। अब दोस्तों जरा कल्पना कीजिए आप कि अगर मोदी सरकार जो है रामनवमी या नवरात्रि में हिंदुओं को अनुमति देती कि वो एक घंटे पहले ऑफिस आ सकते हैं और एक घंटे पहले ऑफिस छोड़ सकते हैं, तो पूरे देश में हल्ला मच जाना था कि मोदी सरकार कम्युनल है। लेकिन भाई साहब सेम टू सेम वही कदम उठाया है बिहार की नीतीश कुमार सरकार ने Ramzan के मौके पर। लेकिन भैया जी पूरी दुनिया में शांति छाई हुई है, सन्नाटा पसरा हुआ है भाई साहब, किसी का पेट का पानी नहीं हिल रहा। लेकिन दोस्तों बड़ा सवाल यह है कि क्या यही है इनका सेकुलरिज्म? धर्मनिरपेक्षता है भैया जी, जिसका मतलब ही होता है क्या धर्म के आधार पर आप भेदभाव नहीं करोगे। तो भैया जी ये जो आप भेदभाव कर रहे हो ये कौन सी धर्मनिरपेक्षता है भाई साहब? घर में आपके आईना है तो भैया जी उसमें अपना मुंह देख लो, ऐसे कैसे काम चलेगा भाई साहब? पॉइंट जा है भाई साहब कि ये जो लोग हैं इनको पता है कि ये क्या कर रहे हैं, सिर्फ चंद वोटों के लिए पूरे हिंदू समाज का भविष्य ये लोग गिरवी रख रहे हैं। मुद्दे की बात है ये कि भैया जी हम सत्ता में बने रहें, चाहे भविष्य में आने वाली पीढ़ियों का भविष्य बर्बाद हो जाए, वो इनको एक्सेप्ट है, लेकिन इनकी सत्ता इनका सिंहासन नहीं हिलना चाहिए। भैया आज के आधुनिक जमाने के जयचंद हैं ये लोग। जयचंद जयचंद ने तराइन के युद्ध में सम्राट पृथ्वीराज चौहान की मदद नहीं करी थी, उनको हराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो भैया जी हमारे देश में जयचंदों की कमी नहीं है, एक आपके सामने बैठे हुए हैं, देख लीजिए इनका चेहरा भाई साहब, आपको इतिहास पढ़ने की जरूरत नहीं है जयचंद के बारे में जानने के लिए, क्योंकि हमारे सामने जयचंद जिंदा है आज की डेट में। इसी बीच दोस्तों आरबीआई का स्टेटमेंट आया है कि भैया जी महंगाई को लेकर जो चिंताएं हैं, महंगाई का जो सबसे बुरा दौर है वो खत्म हो चुका है, हमारी इकोनॉमी बढ़िया ग्रो कर रही है, बैंक्स का जो रेगुलेशन है वो बहुत अच्छा है। हमारे बैंकों में उतनी खराब हालत नहीं है जितनी कि अमेरिका में है। अरे भैया बैंक तो छोड़ दो, जो एनबीएफसीज है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जैसे कि बजाज फाइनेंस वगैरह, वो भी बढ़िया रेगुलेटेड है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। दुनिया की सबसे अव्वल दर्जे से ग्रो करने वाली हमारी इकोनॉमी है। आने वाला समय अच्छा है, ऐसा RBI Governor साहब बता रहे हैं। अब दोस्तों आप जरा गौर फरमाइए, ये है नॉर्वे। नॉर्वे को भैया जी क्या है, ये यूरोपियन देश है, तो इनको जो है क्लीन जहाज चाहिए, मतलब ऐसे जहाज जिससे जीरो एमिशन हो, कोई धुआं धक्कड़ ना निकले। तो इनको जहाज चाहिए थे जो हाइड्रोजन पे चलते हैं। तो कौन बना रहा है भैया? भारतीय कंपनी Cochin shipyard ltd. दो जहाज सप्लाई करेंगे शुरुआत में, बाद में दो जहाज और, मतलब टोटल चार जहाज सप्लाई हो सकते हैं। ये जो चार जहाज हैं ये भविष्य में फ्यूल सेल से भी चल सकते हैं। तो भाई साहब ये जो Cochin shipyard आपको लग रहा हो कौन सी कंपनी है, तो इसी ने आईएनएस विक्रांत भी बनाया है भाई साहब। देख लीजिए दोस्तों, आज ग्रीन हाइड्रोजन के जहाजों के मामले में भारतीय कंपनियां अग्रणी भूमिका में आ रही हैं और यूरोप की डिमांड को पूरी कर रही हैं भाई साहब। अब भाई साहब हम पिछलग्गू नहीं है, मुद्दे की बात है जी। अब दोस्तों आप जरा गौर फरमाइए, Kashmir में जनता से फंड इकट्ठे किए जाते थे दस दस पांच पांच रुपए। क्यों? ताकि भैया Kashmir को आजादी दिलाई जा सके। और वो आजादी कौन सी थी? देखो आप, उस पैसे का इस्तेमाल करके 35 लाख का मकान खरीदा गया, 75 लाख में बेचा गया। फ्लैट खरीदे गए उस पैसे से भाई साहब, जनता के पैसे का इस्तेमाल करके पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं प्राइवेट प्रॉपर्टी खड़ी की गई भाई साहब। और ये निकल के कब आ रहा है? जब रेड डल रही है भैया, रेड। यही तो भाई साहब दिक्कत है। 370 हटने का इन्होंने विरोध इसलिए किया था क्योंकि इनको पता था कि अगर ये हट गई तो हमारे जो काले धंधे हैं, काले कारनामे हैं, वो उजागर हो जाएंगे भाई साहब। और भाई साहब आपको हम भूलने भी नहीं देंगे कि उन लोगों के चेहरे आप याद रखिएगा जिन्होंने 370 हटाए जाने का भारत में रहते हुए विरोध किया था भाई साहब। देख लीजिए आज आपकी कौन सही था कौन गलत। इसी बीच भाई साहब आप देखिए, ये Guyana है, साउथ अमेरिका का देश। इनको समझ में आ गया कि भैया दुनिया में पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो रहा है। हमारे यहाँ भैया जी सही बताएं, आज बहुत ज्यादा बारिश हो गई भाई साहब। ये कोई बारिश का मौसम है, फसल की तो भैया जी ऐसी तैसी हो गई। तो ये जो वातावरण में तेजी से उतार चढ़ाव हो रहा है, इसे कैसे निपटें? उसका तरीका है millets की खेती करिए, मोटा अनाज, ज्वार, बाजरा, रागी की खेती कीजिए। तो भैया जी Guyana ने 200 एकड़ जमीन एलोकेट कर दी है। अब ये खेती करना है वो तो इनको आती नहीं है, तो इन्होंने भारत से भैया जी technical expertise, technical assistant technology मांगी है कि 200 एकड़ जमीन संभालो आप और millets का उत्पादन करो ताकि हमारी भविष्य की खाद्यान्न की जरूरत पूरी हो सके। देख लो दोस्तों, ये नॉर्थ अमेरिका है, वहाँ अमेरिका और कनाडा आता है, ये पूरा साउथ अमेरिका है, यहाँ ब्राजील, अर्जेंटीना, Guyana जैसे देश आते हैं। साउथ अमेरिका में भारत का झंडा गड़ने वाला है हमारी आँखों के सामने। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि millets के मामले में मोदी साहब के नेतृत्व में भारत ने ग्लोबल लीडरशिप हासिल कर ली है। हम नहीं आगे बढ़ते तो आज ये 200 एकड़ जमीन में कोई दूसरा देश टेक्निकल असिस्टेंट दे रहा होता और हम आसमान में तारे गिन रहे होते। इसी बीच दोस्तों आप देख लीजिए भाई साहब, जजेस का एक कार्यक्रम हुआ भाई। उस कार्यक्रम का उद्देश्य यह था कि जजेस की अकाउंटेबिलिटी, उत्तरदायित्व कैसे फिक्स किया जाए, जजेस ने क्या करना चाहिए। लेकिन उसमें अंततः फोकस क्या बनी कि भैया मोदी को टारगेट करो, मोदी के पर कतरो, ये निष्कर्ष निकला। तो साहब कानून मंत्री का कहना है कि भैया जी जो जजेस रिटायर हो चुके हैं और भैया भारतीय विकास की राह में रोड़ा अटका रहे हैं, उनको तो भैया कीमत अदा करना पड़ेगी। मोदी सरकार भाई साहब सब करेगी लेकिन माफी नहीं करेगी भाई साहब, माफी नहीं मिलती मोदी जी के दरबार में। अगर टुकड़े टुकड़े गैंग में शामिल हो जाएंगे, ये कम्युनिस्ट है भैया, ये ये भी लेफ्ट लिबरल कम्युनिस्ट जजेस हैं जो कि चाहते ये हैं कि भारत हमेशा गरीब बना रहे, दुनिया के सामने भीख मांगता रहे, भारत कभी मजबूत ना बने। और आज जब भारत मजबूत बन रहा है तो जो है न्यायपालिका के माध्यम से भारत सरकार को कंट्रोल, नियंत्रित करने की साजिश में लगे हुए हैं ये जज। अच्छी बात यह है कि भारत सरकार के ध्यान में ये बात आ गई है, हमें चौकन्ने बने रहना है। आप दोस्तों बचपन में दादा दादी, नाना नानी, माता पिता सबने आपको कहानियां पढ़ाई थी, क्यों? ताकि आप बड़ापन में और बुढ़ापे में उसका इस्तेमाल करें, पैसा कमाएं। लेकिन होता क्या है, जब काम करने की बारी आती है तब हम जो है उन कहानियों को भूल जाते हैं। तो ये जो समस्या है उसको हमने कर दिया है समाप्त, वो भी फ्री में, बिल्कुल फ्री में, बिल्कुल फ्री वाला, फ्री है, फ्री रहेगा हमेशा। ये कोर्स लॉन्च किया है चार्ट महालक्ष्मी जी की कहानियों का कोर्स। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक कीजिएगा तो व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आप अपनी जीमेल आईडी हमें दे दीजिएगा, हम आपको हमेशा के लिए फ्री में एक्सेस दे देंगे। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।